हेलो गाइज, कैसे हो आप सब। तो आज के हम इस video में 120 का अभाज्य गुणनखंड देखेंगे कि 120 का अभाज्य गुणनखंड क्या होता है। तो देखिए गाइज, हम लोग क्या करेंगे, 120 को अभाज्य संख्या से कटाएंगे और तब तक कटाएंगे जब तक कि 120 पूरी तरह से अभाज्य संख्या से कट न जाए। अब हम क्या करेंगे, जिस जिस अभाज्य संख्या से कटाए हुए रहेंगे उस अभाज्य संख्या को हम यदि गुणा के रूप में लिख देंगे तो जिस अभाज्य संख्या को गुणा के रूप में लिखेंगे उसको ही 120 का अभाज्य गुणनखंड कहेंगे। तो चलिए हम 120 को अभाज्य संख्या से कटाते हैं। तो सबसे पहले हम छोटी अभाज्य संख्या से कटाते हुए चलेंगे। तो चलिए हम 120 को हम पहले 2 से कटाते हैं। तो 120 को जब हम 2 से कटाएंगे तो देखिए दो छक्के बारह चला जाएगा और यह जीरो यहाँ पर उतर जाएगा। देखिए जैसे हम यहाँ पर कटाते हुए चल रहे हैं सेम उसी तरह से आप लोगों को भी कटाना है। अब चलिए देखिए यहाँ पर 60 आ गया तो 60 को भी हम 2 से कटाते हैं। तो देखिए यह 6 है ना, तो द्वितीय छः चला जाएगा। अब चलिए यह 0 है तो यहाँ पर उतार देंगे। अब देखिए यहाँ पर आ गया 30, तो हम क्या करेंगे, अब 30 को 2 से पुनः हम कटाएंगे। तो देखिए 15 दूना 30 होता है, तो यह 30 जो है वह 2 से 15 बार में कट जाएगा। अब ध्यान दीजिएगा, अब देखिए यह 15 जो है वह 2 से नहीं कट सकता, तो अब हम क्या करेंगे, इस 15 को हम 3 से कटाएंगे। तो जब 3 से कटाएंगे तो 3 पाँचे पंद्रह होता है, यानी जो 15 है 3 से 5 बार में कट गया। अब देखिए क्या करेंगे, इस 5 को हम 5 से कटा देंगे तो यह 5 है, इस 5 से एक बार में कट जाएगा। देखिए 120 को हम पूरी तरह से यहाँ पर कटा चुके हैं, फाइनली यहाँ पर 1 आ गया है। तो अब हम यहीं पर रुक जाएंगे। देखिए यह सभी अभाज्य संख्या से सिर्फ कटाए हुए हैं, तो आपको भी सेम इसी तरह से करना है। अब हम क्या करेंगे, देखिए 120 का अभाज्य गुणनखंड निकाले हुए हैं ना हम, तो हम क्या करेंगे, लिखेंगे यहाँ पर 120 इस तरह से, सेम आपको भी इसी तरह से लिखना है और यहाँ पर बराबर का चिन्ह देंगे। अब देखिए जिस जिस अभाज्य संख्या से हम कटाए हुए हैं उस सभी अभाज्य संख्या को इसके गुणा के रूप में लिखेंगे और इसको लिखेंगे ना, यही 120 का अभाज्य गुणनखंड हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर 120 जो है 2 से, देखिए दो तीन बार आया है, मतलब 120 जो है ना 2 से 3 बार कटा है, तो हम लिखेंगे दो गुणे दो गुणे दो। अब चलिए देखिए 3 से एक बार कटा है और 5 से एक बार, तो इसको भी लिख देंगे तीन गुणे पाँच। अब ज़रा सा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यही जो है ना, यही जो है यह आया, देखिए दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे पाँच, यही जो है ना 120 का अभाज्य गुणनखंड हो गया। अब चलिए हम इसको घातांकीय रूप में लिख देते हैं ताकि आप लोगों को कोई सवाल यदि आप लोगों को मिल जाएगा तो उसको बनाने आप लोगों को बहुत ही सुविधा होगा। तो देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ देखिए 2 जो है वह 3 बार आया है, तो हम क्या करेंगे दो के पावर क्या कर देंगे, तीन कर देंगे और गुणा के चिन्ह इस तरह से दे देंगे। अब देखिए यह तीन जो है वह सिर्फ एक बार आया है, तो हम क्या करेंगे, तीन के पावर एक लिखेंगे। तो लेकिन देखिए तीन के पावर एक लिखने का मतलब होता है तीन ही, तो सिर्फ हम तीन लिखेंगे, इसके पावर एक नहीं लिखेंगे। अब चलिए गुणा में पाँच लिख देंगे इसी तरह से। चलिए पाँच भी एक आया है तो पाँच के पावर एक मतलब पाँच ही होता है, तो इसलिए हम सिर्फ पाँच ही लिख देंगे। अब चलिए यह भी जो है ना 120 का अभाज्य गुणनखंड है यह भी, तो इसको हम क्या किए हैं, इसको घातांकीय रूप में लिख दिए हैं। मान लीजिए कभी आपको सवाल मिल जाएगा कि 120 के अभाज्य गुणनखंड में दो का घात कितना होता है, तो आप लोग बहुत ही आसानी से आप लोग सवाल को बना सकते हैं। तो बोल देंगे कितना होगा, तीन होगा। देखिए दो का घात इसमें तीन ही ना आया है, तो इसलिए हम घातांकीय रूप में भी लिखकर आप लोगों के बतला दिए कि आप लोग कैसे इस सवाल को घातांकीय रूप में भी लिख सकते हैं। तो I hope आप लोग इस वीडियो में जान गए होंगे कि 120 का अभाज्य गुणनखंड क्या होता है।